आज मैं बनाने वाली हूँ चिकन के किवाब यह चिकन का कीमा अदा किलो से उपर है तीन अदद प्यास हरा दनिया सुखर दनिया पॉडर जीरा गरमसाला जीरा पॉडर अजवायन घुटा हुआ दनिया नमक क्रेश चिली पैपरिका पॉडर हल्दी थोड़ी सुरुख मिर्च एक चमज लेशन का पेस्ट एक चमज अदरग पांच अदद हरी चोटी वाली मिर् तीनों को मिक्स करके इसको पीस लिया था अब इन तमाब चीज़ों को मैं कीवे में शामल करूँगी बिस्मिल्ला रहा है लेसन अदरग मिर्च का पेस्ट सुर्ख मिर्च हल्दी कुटा वा मोटा धनिया जीरा अजमायन ग्राश चिली पापरिका पाउडर करम साला फुष्टा दीनीया प्षाल कर जीरा पोडर पंद नमक' दनीया मीड़र दनीया प्याज मिशिन में गाम गया जाजान दनीया था GM छादा नहीं परीक पीषना थोड़ा थड़ा मोटा रखना इसको हम इन तमाब चीजों को डालकर राधलों से अच्छी तरह मिक्स करूंगी बिसमिल्लाव अब रहीं नहीं में आड़ शामल करूंगी नहीं में बेसन इस्तमाल करूंगी बेसन अंडे के बगाइर भी चिकन के कबाब बन जाते हैं और बहुत मज़े के बनते हैं अमीद कारती हूँ आपको ये मेरी रैस की पसांद आएगी बस इसकी यही टेपस है कि इसको आटे की तरह गूंदना है जब मिक्स काना है जिकन के कीमे को तमाम साले डाल कर पिर में इसके कबाब बनाओगी पिर में इसके कबाब बनाओगी बिसमिल्ला राम राम राहिम आमें चिकन के कबाब बनाने लगे हैं बिसमिल्ला राम राहिम खुबर से हाथों कोई लिगा रहें बिसमिल्ला है में में जादी कबाब बनाए ना मैंने नाही कभी अंडाइ के इसमाल किया नाही कभी मैंने देसं के इसमाल किया पड़ाब झाल किया अजया करस्टूर नाही कुला झाल किया है अपता है अब मैं चिकन के कवाब रोल के साइस के बनाऊंगी बिसमिल्ला सुबस्मिल्ला सुबस्मिल्ला की लेक्टा मुझे क्वाइपान के चुबाब बना रही है इसलिए मुझे चुए चुण करना बढ़ा खाइपान खब में कहा लोग्यों बड़ाई। कि वह स्बाव माशलोह तयार है यह मैंने रोल लिया है इसके उपर मैंने मीने से लगा लिया सबसे पहले मैं लेटस लिगाऊंगी अब मैं चिकन के वावल काने लगी उपर अब मैं लिगाऊंगी चीज स्लाइस चुकंब लिगाऊंगी टमाठो लिगाऊंगी यह प्यास बरी कटा हुआ यह लिगाऊंगी मेनिस लिगाने से पहले मैंने थोड़ा सा ओयल लगाकर तवे पे गर्म का लिया था रोल को आप में उपर डालने लगी हूँ कैचुम मैं डालोंगे कैचुम माशाला लाहमदुलिल्ह केचुम माशाला लाहमदुलिल्ह केचुम किवाब रोल तियार है साथ इसके मैंने पिकल चिली रखी है अमीड करती हूँ आज की मेरे रेस्पी आपको पसंद आएगी पसंद आए तो प्रीज को लाइक करें मेरे चान को सब्सक्राइब करें बेल आइकुन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी तमाम आने वाली रेस्पी आपको वासानी से मिल सकें अपनी दौा में याद रकना अल्लह हाफिस